Hi everyone, welcome back to the video. So आज के वीडियो में बात करेंगे इंट्राडे स्टॉक सिलेक्शन मेथड के बारे में, कैसे आपको वॉच लिस्ट को क्रिएट करना है, कौन से स्टॉक को सेलेक्ट करना है, कौन से स्टॉक को अवॉइड करना है, कैसे ट्रेड करना है, एंड मेन थिंग अगर स्टॉक गैप अप या फिर गैप डाउन ओपन होता है उस केस में आपको क्या करना है। कई बार क्या होता है ना, हम स्टॉक्स को एनालाइज करके रखते हैं ट्रेड करने के लिए, बट वो गैप अप या फिर गैप डाउन ओपन हो जाता है। सो उस केस में कैसे आपको ट्रेड करना है, ये सारी चीजें आज की वीडियो में देखेंगे। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, काफी सारे स्टॉक को एनालाइज करने वाले हैं, सो मेक श्योर आप टाइम निकाल के वीडियो को आराम से देखें। सबसे पहले आपको क्या करना है, you have to create a mixed watch list. Mix watch list का मतलब जिसमें सारे सेक्टर्स के स्टॉक प्रेजेंट हो, मतलब निफ्टी आईटी के कुछ स्टॉक्स ले लेंगे, निफ्टी ऑटो के ले लेंगे, निफ्टी बैंक्स के ले सकते हैं, निफ्टी फार्मा के ले सकते हैं, एफएमसीजी, आपको जो भी चाहिए पांच से छह सेक्टर के स्टॉक आप उसमें ले सकते हैं, ठीक है। जैसे कि कुछ लोग निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स को ट्रेड करते हैं, तो निफ्टी फिफ्टी में सारे सेक्टर्स ऑलरेडी मौजूद होते हैं, राइट। तो आपको चाहिए तो आप उसको भी ट्रेड कर सकते हैं, बट उसमें इशू क्या होती है ना, उसमें ऑलरेडी फिफ्टी स्टॉक्स होते हैं, तो डेली के लिए आपको पचास स्टॉक को अगर एनालाइज करना आप कर सकते हैं उतना, तो डेफिनेटली आप उसको कीजिए, नहीं तो आपको इस वीडियो में कुछ पंद्रह या फिर बीस स्टॉक की एक वॉच लिस्ट क्रिएट करेंगे, उस स्टॉक को आप इजीली ट्रेड कर सकते हो, उसमें सारे सेक्टर प्रेजेंट होंगे। नेक्स्ट आपको क्या करना है, you have to draw buying zones, selling zone and आपका main no trading zone. Stock अगर बाइंग जोन के ऊपर जाता है आपको बाई करना है, सेलिंग जोन के नीचे जाता है सेल करना है, जब तक बीच में आपको ट्रेड नहीं करना है। सो, जो भी हम पंद्रह से अठारह या फिर बीस स्टॉक लेने वाले हैं, सारे स्टॉक्स में आप ये सारी चीजें आप खोजने की कोशिश करेंगे। कुछ स्टॉक में आपको सिर्फ नो ट्रेड जोन मिलेगा, उस स्टॉक में आप ट्रेड नहीं करने वाले हैं। कुछ स्टॉक में आपको सिर्फ बाइंग जोन मिलेंगे, कुछ में सिर्फ सेलिंग मिल सकता है, राइट। तो ऐसे करके आपके पास चार से छह या फिर आठ स्टॉक निकलेंगे टोटल ना। उसमें से आपको कैसे सेलेक्ट करना है, ऑब्वियसली हम सारे तो ट्रेड करने नहीं वाले हैं। नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको जो हमारा मेन इंडेक्स निफ्टी है उसके एक डायरेक्शन का आइडिया लगाना है। निफ्टी बुलिश है तो आपको बुलिश स्टॉक को ट्रेड करना है, अगर बेरिश है तो बेरिश स्टॉक को ट्रेड करना है, राइट। कैसे करना है सारी चीजें धीरे धीरे करके देखेंगे। नेक्स्ट आपका फाइंड वीक या फिर स्ट्रॉन्ग सेक्टर्स। अब ये चीज थोड़ा सा इंटरमीडिएट या फिर एडवांस लेवल पे आएगी, अगर आप बिगनर हैं आप इसको बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। इसमें आपको क्या करना है, देखिए जब भी इंडेक्स दो परसेंट लेट से ऊपर है, राइट, तो दो परसेंट अगर इंडेक्स ऊपर होता है तो कुछ सेक्टर ऐसे होंगे जो कि तीन परसेंट ऊपर होंगे, कुछ चार, कुछ आपके एक परसेंट ऊपर होंगे। सो जो भी सेक्टर एक परसेंट ऊपर है इन कंपैरिजन टू इंडेक्स जो कि दो परसेंट ऊपर है, इसका मतलब कि वो सेक्टर वीक है, करेक्ट। सो उस सेक्टर के स्टॉक को हम ट्रेड नहीं करते हैं। बट अगर आपको सेक्टर्स का ज्यादा आइडिया नहीं है तो इस पार्ट को अभी के लिए आप स्किप कर सकते हैं। आपको जब थोड़ा टाइम हो जाएगा मार्केट में तो फिर जो स्ट्रॉन्ग सेक्टर है उनके स्टॉक को आप कोरिलेट करके ट्रेड कर सकते हैं। सो इन टोटल आपको करना क्या है, आपको एक मिक्स वॉच लिस्ट क्रिएट करनी जिसमें कुछ सेक्टर्स अवेलेबल हो, उसमें buying and selling zone draw करना है, नो ट्रेडिंग जोन ड्रॉ करना है। मेन इंडेक्स अगर निफ्टी बुलिश है तो आपको बाइंग वाले स्टॉक को ट्रेड करना है बाइंग के साइड, अगर निफ्टी बेरिश है तो इसको आपको अवॉइड करना है, आपको सेलिंग स्टॉक को ट्रेड करना है, सिंपल। सो आई होप आपको इतना अभी तक समझ में आ चुका होगा। चार्ट पे चलते हैं, वहां पे देखते हैं कैसे आपको वॉच लिस्ट को क्रिएट करना है एंड कैसे आपको ट्रेड करना है।
सो, सबसे पहले आपको क्या करना है, एक वॉच लिस्ट क्रिएट करनी है जिसमें से आप डेली स्टॉक को फाइंड करके ट्रेड कर सकते हैं। नाउ कितने स्टॉक उसमें होने चाहिए ये आपके ऊपर है, आप 10 रख सकते हैं, 15 या फिर 20 भी रख सकते हैं, वो आपके ऊपर है। हाँ, उसमें टोटल कम से कम 5 से 6 सेक्टर आपको इंक्लूड करने हैं, जैसे कि आपका निफ्टी फार्मा हो गया, निफ्टी ऑटो हो गया, निफ्टी आपका बैंक्स हो गए। ये कुछ 4-5 सेक्टर लेके इसमें से आपको 2-2 3-3 स्टॉक हर सेक्टर से मिला के एक वॉच लिस्ट क्रिएट करके रख लेनी है, राइट। तो फटाफट से मैं एक वॉच लिस्ट क्रिएट कर लेता हूँ, फिर आपको आगे समझाता हूँ क्या करना है। सो, ये आपके सामने मैंने 15 से 20 स्टॉक की एक वॉच लिस्ट क्रिएट करके रखी है। इसमें अगर आप देखेंगे तीन स्टॉक यहाँ पे एक्सिस बैंक, आईसीआईसी, एचडीएफसी, ये बैंक सेक्टर से हैं। Tata steel, Jindal steel, Hindalco steel sector से हैं। Bajaj finance, HDFC life, ICICI Prudential, ये आपका फाइनेंस सेक्टर। आपका यहाँ पे Tata consumer, Dabur and McDowell's, United Spirit FMCG से, टीसीएस, एचसीएल टेक, माइंडट्री, ये तीनों आपका आईटी सेक्टर एंड आपका last auto, Bajaj, Tata motor and MNM, ठीक है। तो ये मैंने कुछ 15 से 18 स्टॉक लिए हुए हैं। सो आपको अगर चाहिए आप खुद से बना सकते हैं या फिर सेम एज इट इज इसको भी रख सकते हैं। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट आपको अब क्या करना है, उसमें लेवल्स को ड्रॉ करना है। सारे स्टॉक्स में लेवल ड्रॉ करने के बाद आपके पास कुछ 4 से 5 स्टॉक मिलेंगे जो बाइंग के साइड होंगे, 4 से 5 स्टॉक मिलेंगे जो सेलिंग के साइड होंगे, ठीक है। तो मार्केट अगर पॉजिटिव है आप बाइंग को ट्रेड करेंगे, अगर नेगेटिव है तो आप फिर सेलिंग को ट्रेड करेंगे। कैसे करना है बात करते हैं। सबसे पहले एक्सिस बैंक, आपको लेवल्स ना जबरदस्ती नहीं खोजनी है, अगर नेकेड आई से दिख रही है तो आप उसको सिंपली ड्रॉ कर सकते हैं, वरना फिर स्किप करके दूसरे स्टॉक पे आ सकते हैं। सिंपल। नाउ टाइम फ्रेम आपको रखना है 15 मिनट या फिर 30 मिनट। इसमें अगर आप देखेंगे सिंपल, जहां भी आपको रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट दिखे इजीली आप लेवल मार्क कर सकते हैं। एक लेवल आपको यहां दिख रहा है, एक बार, दो बार, तीन बार इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, गैप के साथ इसका ब्रेकआउट हुआ है। नाउ ये लेवल अब इंपॉर्टेंट क्यों है, जब भी इसके नीचे यहाँ पे आएगा ना, यहां से देखिए दो चीजें हो सकती हैं, प्राइस यहाँ आके अगेन ऊपर जा सकता है या फिर अगेन नीचे ब्रेक कर सकता है। So this is important level. अगर आप यहाँ पे देखेंगे प्राइस लास्ट डे पे एक रेंज में ट्रेड कर रहा था, तो मैंने आपको ये बताया हुआ है जब भी छोटा रेंज होता है तो रेंज के ब्रेकआउट पे ट्रेड करते हैं, जब भी बड़ा रेंज होता है तो फिर रिवर्सल ट्रेड करते हैं। मतलब कि अगर लेट से ये रेंज काफी बड़ी होती यहां से लेके यहां तक, तो प्राइस जब भी लोअर रेंज पे आता है यहाँ पे हम रिवर्सल कैंडल्स खोजते हैं, ऊपर के साइड ट्रेड लेते हैं। लेकिन जब भी रेंज छोटा होता है या फिर ऊपर ब्रेकआउट होगा तो, या फिर नीचे ब्रेकआउट होगा तो, दो में से किसी एक साइड पे ट्रेड ले सकते हैं, करेक्ट। अगर कैंडल नीचे क्लोज करती है इसके, आपके पास टारगेट 725 के आसपास यहाँ पे होने वाला है। प्राइस अगर इसके ऊपर निकलता है तो फिर आप इसमें बाइंग के साइड ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। एक स्टॉक हमें यहाँ पे मिल गया। नेक्स्ट हमारे पास आईसीआईसीआई बैंक, इसमें अगर आप देखेंगे यहाँ पे आपको एक ट्रायंगल पैटर्न जैसा दिख रहा होगा।
इसका अगर नीचे के साइड ब्रेकआउट होता है, आ, ये जो दोनों यहाँ पे लो बने हुए हैं ये लेवल, इसके नीचे के साइड जब ब्रेकआउट होगा टारगेट आपका क्या होगा, दिस लेवल। एक बार इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था, सेकेंड टाइम यहाँ पे एंड गैप के साथ ब्रेकआउट हुआ था, ठीक है। इसके नीचे आता है ये टारगेट, अगर इसके ऊपर निकलता है ये लेवल, ठीक है, इसके ऊपर अगर निकलता है तो ऐसे आपको लेवल मार्क करके रखना है। नेक्स्ट आपके पास HDFC bank है, इसकी रेंज काफी बड़ी, इसको हम स्किप कर सकते हैं। टाटा स्टील, यहाँ पे मुझे एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न जैसा दिख रहा है। अगर आपको मैं बड़े टाइम फ्रेम पे दिखाऊं तो आप यहाँ पे देखेंगे एक आपको यहाँ पे फ्लैग एंड उसका ये जो, ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, जब भी रेंज इस लेवल को ब्रेकआउट करेगा स्टॉक, उसमें आप बाइंग कर सकते हैं एंड सेलिंग के लिए आपको इसका वेट करना पड़ेगा, तो फिर सेलिंग के लिए स्टॉक नहीं मार्क कर सकते, ठीक है। चलते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे, वहां पे लेवल्स फाइंड करेंगे। तो सिंपली आपके पास ये लेवल है, प्राइस जब भी इस लेवल को ब्रेकआउट करेगा, यहाँ पे एक एम पैटर्न दिख रहा होगा, जब भी इस लेवल को ब्रेकआउट करेगा तो पहला टारगेट आपका ये हो सकता है थर्टीन थर्टी फाइव के आसपास, करेक्ट। टाटा स्टील में आप देखिए यहाँ पे सेलिंग नहीं कर सकते जब तक ये लेवल यहाँ पे ब्रेक नहीं होता नीचे के साइड। ये एक रेंज दिख रही होगी आपको, राइट। प्राइस जब भी ऊपर जाता है यहाँ पे, यहाँ से इसको एक रेजिस्टेंस मिलता है, अगेन यहाँ से नीचे एक सपोर्ट, अगेन ऊपर, अगेन नीचे, अगेन यहाँ पे ऊपर, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये एक रेंज में है, तो जब तक ये रेंज के बीच में यहाँ पे आप सेलिंग नहीं कर सकते। यहाँ पे अगर आके ये एक एम पैटर्न बनाता है, आप यहाँ पे सेलिंग कर सकते हैं। अगर इसने ये ऊपर के साइड ब्रेकआउट दिया तो आप यहाँ पे बाइंग कर सकते हैं। फिर से प्राइस जब भी यहाँ पे आएगा आपको यहाँ पे रिवर्सल कैंडल्स फाइंड करनी है। प्राइस जब भी इसके ऊपर जाने की कोशिश करेगा आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। तो जब भी बड़ा रेंज होगा आप दोनों साइड ट्रेड कर सकते हैं रेंज के बीच में। अगर रेंज का ब्रेकआउट होता है ऊपर, रेंज का ब्रेकआउट होता है नीचे की साइड तो फिर नीचे। रेंज अगर छोटा है तो उसमें आपको बीच में ट्रेड नहीं करना है, it will be no trade zone, ठीक है। इसका आपको ब्रेकआउट का वेट करना है ऊपर या फिर नीचे। I hope it's clear. Next आपके पास जिंदल स्टील। अब टाटा स्टील, जिंदल, हिंडाल्को, जेएसडब्ल्यू ये सारे बिल्कुल एक तरह चलते हैं। जब भी मेटल सेक्टर बुलिश होगा सारे स्टॉक बिल्कुल सेम चलते हैं। तो अगर आपने एक या दो स्टॉक एनालाइज कर लिया फिर बाकी आप स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे वैसे मुझे कोई खास लेवल्स दिख नहीं रहे, एक यहाँ पे लेवल है, अगर इसके ऊपर जाता है तो फिर ये बुलिश हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास बजाज फाइनेंस। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे ये अपने रेजिस्टेंस के पास में है, ये इसका प्रीवियस रेजिस्टेंस है, ठीक है। यहाँ रेजिस्टेंस अगेन सपोर्ट, नीचे ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट फेल हो गया, फिर ऊपर जाके यहाँ इसने रेजिस्टेंस लिया, अगेन यहाँ पे ये रेजिस्टेंस ले रहा है। तो जब तक ये हाई, कल का जो हाई था यहाँ पे, ये जब तक क्रॉस नहीं होता है 17,050 के आसपास, तब तक ये बुलिश नहीं होगा। इसको आप तब तक के लिए अवॉइड कीजिए। HDFC life, यहाँ पे आपको एक प्रॉपर पैटर्न दिख रहा होगा, करेक्ट। फर्स्ट टाइम इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, सेकंड टाइम पे, थर्ड टाइम पे एंड फोर्थ इसने ब्रेकआउट किया है। अगर आप इसको बड़े टाइम फ्रेम पे देखेंगे आपको एक यहाँ पे डब्ल्यू पैटर्न दिख रहा होगा, ठीक है, जिसकी नेकलाइन यहाँ पे थी, इसका इसने ब्रेकआउट कर चुका है। ब्रेकआउट करने के बाद अगर आप यहाँ पे देखेंगे इसने यहाँ पे ब्रेकआउट किया, अगेन रिटेस्ट, फिर यहाँ से इसके चांसेस हाई हैं कि ऊपर जा सकता है। तो जब भी इस लेवल को क्रॉस करेगा डेफिनेटली हम यहाँ पे बाई कर सकते हैं, स्विंग के लिए भी एंड आपका इंट्राडे के लिए भी। इसमें अगर हम सेलिंग की बात करें, जब तक स्टॉक इस लेवल के नीचे नहीं आता है 520-20 के आसपास, अगर यहाँ आता है थोड़ा कंसोलिडेट करता है, उसके बाद जब इसमें ब्रेकडाउन देगा इसको यहाँ पे आप सेल कर सकते हैं। इसके पीछे रीजन क्या है? सिंपल, ये बहुत दिनों से एक रेजिस्टेंस था जिसको इसने ब्रेक करके सस्टेन किया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है ना, जितने भी बायर्स हैं सबको ये ब्रेकआउट दिखा है, सबने यहाँ पे बाई करा है। अगर ये वापस से इस रेंज के अंदर आ जाता है, मतलब कि नीचे, तो क्या होगा, it will be a fake breakout. जितने भी बायर्स थे सारे ट्रैप हो जाएंगे and they will cover their longs, ठीक है। उसके वजह से क्या होता है, नीचे के साइड मोमेंटम आएगी, करेक्ट। नेक्स्ट आपके पास आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, इसमें कोई खास लेवल दिख नहीं रहा है, एक ट्रेंडिंग मोमेंट था, तो यहाँ पे आपको वेट करना पड़ेगा, थोड़ा इसने कंसोलिडेट करना है, उसके बाद ये ऊपर जाएगा। टाटा कंज्यूमर, यहाँ पे एक आपको दिख रहा होगा पैटर्न, सिंपल, एक यहाँ पे रेजिस्टेंस है, जस्ट इसको ड्रॉ करके रख लेना है एंड काइंड ऑफ यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन जैसा है, तो इसको नीचे के साइड ब्रेकआउट देगा अगर यहाँ पे इस लेवल के नीचे आप सेल कर सकते हैं। ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन इसका ब्रेकआउट हो जाएगा, साथ में ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट, एंड बाइंग के लिए अगेन इसके ऊपर कर सकते हैं, ये जो रेड कैंडल है। स्टॉप लॉस आपका पाँच से सात रुपए, टारगेट आपका वन टू टू या फिर one two one point five, जितना आपका स्टॉप लॉस उसका one point five times target. Next आपके पास डाबर, इसमें आपको कोई खास पैटर्न दिख नहीं रहा है। टीसीएस, अगेन यहाँ पे मुझे एक लेवल दिख तो रहा है, ये लेवल यहाँ पे ये रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, अगेन आके यहाँ पे खड़ा हुआ है। तो यहाँ पे दो केसेस हो सकते हैं, जो भी रेजिस्टेंस होता है once it broken it will act as support, तो या तो इसको सपोर्ट की तरह एक्ट करना चाहिए, ये ऊपर वापस यहाँ से जाएगा। अगर ये ब्रेकआउट फेल होता है तो फिर ये नीचे जाएगा। बट इंट्राडे के लिए मैं यहाँ पे रिवर्सल ट्रेड करना प्रीफर नहीं करूंगा, मुझे सेफ नहीं दिख रहा है इसमें, तो जब तक ये इस लेवल के ऊपर नहीं निकलता है I will not prefer to buy. सारे स्टॉक हमें नहीं चाहिए ना, हमें ऑलरेडी तीन चार स्टॉक मिल चुके हैं, that's more than enough to trade. Tata Motors, यहाँ पे एक लेवल है, आपको दिख रहा होगा, रेजिस्टेंस के पास जब भी जाके कोई स्टॉक कंसोलिडेट करता है ना, बहुत अच्छा साइन होता है कि ये ब्रेकआउट होने वाला है। ये एक रेजिस्टेंस था, इसके पास ये गया, एक बार ने इसने ब्रेकआउट नहीं किया, यहाँ पे एक दिन पूरा कंसोलिडेट करा है, ठीक है। तो जब भी ये इस लेवल के ऊपर एक कैंडल क्लोज करता है, आपको यहाँ पे बाई करना है। यहाँ पे आप इसके नीचे सेल कर सकते हैं, ये जो रेंज है, बट मैं इसको प्रेफर नहीं करूंगा सेलिंग के लिए। नाउ अब बात कर लेते हैं कि आपको लेट से स्टॉक ने गैप अप किया, रेजिस्टेंस के पास इसने कंसोलिडेट करा एंड आपने लेट से ये लेवल मार करके रख लिया, अगर इसके ऊपर जाएगा हम बाई करेंगे। लेकिन होता क्या है, स्टॉक लेट से यहाँ पे ओपन होता है, अगर छोटा गैप अप होता है यहाँ पे तो आप फिर भी इसको बाई कर सकते हैं किसी एक स्मॉल डिप पे। अगर ये बिग गैप अप होता है लेट से दो परसेंट, तीन परसेंट या फिर डेढ़ परसेंट, उस केस में आपको क्या करना है, प्राइस लेट से यहाँ पे ओपन होता है, या तो प्राइस ओपन होके ऊपर जाने लगे, या तो फिर नीचे आने लगे, या तो फिर यहाँ पे रेंज में हो जाए। इन तीन के अलावा और कोई केस नहीं हो सकते, करेक्ट। नाउ ट्रेड कैसे करना है देखिए, प्राइस जब भी बड़ा गैप अप ओपन होता है लेट से यहाँ पे, आपको तुरंत यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना है, ये ऊपर जा सकता है, नीचे जा सकता है, या फिर साइडवेज हो सकता है, आपको नहीं पता। आपको 30 मिनट यहाँ पे वेट करना है। जो भी यहाँ पे रेंज बनेगी 30 मिनट की, उसको आपको ट्रेड करना है ऊपर के साइड अगर ब्रेक होता है तो, नीचे के साइड अगर ब्रेक होता है तो। आपको बस यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखना है, स्टार्टिंग के 30 मिनट की रेंज अगर बहुत बड़ी बनती है, मतलब कि दो बड़े बड़े कैंडल लेट से बन गए एक परसेंट के आसपास, तो फिर आपको उसको ट्रेड नहीं करना है। अगर ये रेंज में थोड़ा सा यहाँ पे वेट करता है, स्टार्टिंग के 25 से 30 मिनट यहाँ पे वेट करता है, तो फिर आपको जहां भी ब्रेकआउट देगा आप ट्रेड कर सकते हैं। बट अगर आप बिगनर हैं तो मैं आपको बोलूंगा आप इसको अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी काफी STOCKS होंगे जिसको आप ट्रेड कर सकते हैं जो कि आपके लेवल पे ओपन होंगे। आपको अगर मैं बताऊं, जैसे कि हमने एक स्टॉक देखा था टाटा स्टील अभी, तो इस केस में अगर आप देखेंगे प्राइस रेजिस्टेंस से अपने ऑलरेडी नीचे है, करेक्ट। इसका रेजिस्टेंस कहीं 1316 के आसपास है एंड इट्स ट्रेडिंग अराउंड 1300। तो अगर निफ्टी एंड सारे स्टॉक गैप अप ओपन भी होते हैं तो ये स्टॉक ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे ओपन होगा, तो स्टिल यहाँ पे आपके पास ट्रेड करने की अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे ओपन होने के बाद जब भी इस लेवल का ब्रेकआउट देगा आप सिंपली ट्रेड कर सकते हैं। तो जब भी आप 5 से 7 स्टॉक अपने पास रखेंगे ना, उसमें से कुछ स्टॉक गैप अप ओपन हो जाएंगे, कुछ स्टॉक आपके फ्लैट ओपन होंगे, कुछ आपके गैप डाउन ओपन हो जाएंगे। सो जो भी आपके लेवल के आसपास ओपन हो रहे हैं आप उनको ट्रेड कर सकते हैं। या फिर अगर सारे STOCKS गैप अप ओपन हुए हैं तो फिर मैंने आपको जैसे बताया स्टार्टिंग के 30 मिनट आपको वेट करना है, जो भी उसका रेंज बनता है, जैसे कि यहाँ पे प्राइस अगर आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे क्लोज करा था, इसने ओपन यहाँ किया अप्रॉक्स 1% गैप अप। आपको क्या करना है, आपको वेट करना है 30 मिनट के रेंज का ब्रेकआउट का। यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दिया है, तो जब भी ब्रेकआउट होगा ऊपर या नीचे आप ट्रेड कर सकते हैं उसको। सो आई होप आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कैसे आपको गैप अप्स को या फिर गैप डाउन को ट्रेड करना है। सेम आपका गैप डाउन के केस में भी प्राइस लेट से यहाँ इसने क्लोज करा, अगर ओपन होता है एक परसेंट डेढ़ परसेंट के आसपास गैप डाउन, आपको वेट करना है एक रेंज का, तीस मिनट के आसपास की एक रेंज का वेट करना है। जैसे इसका ब्रेकआउट ऊपर या नीचे की साइड होगा आपको उसमें ट्रेड करना है, करेक्ट। सो ऐसे ही आपको सारे स्टॉक को एनालाइज करना है एक एक करके। Hardly it will take fifteen minutes. सारे स्टॉक में लेवल ड्रॉ करके रख देंगे, आपको एक या दो दिन काम आ सकता है। जो भी स्टॉक आपके लेवल पे ओपन होते हैं ऊपर या नीचे जहां ब्रेकआउट देता है आप उसको ट्रेड कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। That's it for today, मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then bye and thank you.